हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ Uble huye aloo की बहुत ही डिलीशियस recipe शेयर करूंगी। इसको आप बहुत ही थोड़े से इंग्रेडिएंट्स में बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। देखते हैं अपनी recipe को। इसके लिए सबसे पहले ग्रेवी तैयार करेंगे। ये कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है। तेल गर्म हो जाएगा, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, हरी मिर्च, थोड़ी सी ये अदरक है, इसको मैंने काट के डाला है। ये लहसुन है, इसको छील लिया था, थोड़ा सा रोस्ट करेंगे इनको। यहाँ पर ये कटा हुआ प्याज, मैंने इनको रफली चॉप किया है। थोड़ा सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तभी तक ही भूनना है। ये सॉफ्ट हो गया है। थोड़े से ये कटे हुए टमाटर डाले मैंने, इनको भी भून लेंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे जिससे कि ये बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करके और इसको दो मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। दो मिनट के बाद में चेक करेंगे। ये देखिए प्याज और टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और इनको ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद में इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। सभी चीज़ों का मैंने पेस्ट बना लिया है। ऐसा करने से आपका टाइम भी सेव होता है और बहुत अच्छी ग्रेवी बनती है। ये Uble huye aloo लिए हैं, ये छोटे साइज़ के आलू हैं। अगर आपके पास बड़े साइज़ के हैं तो आप उनको बीच से कट कर सकते हैं और फॉक से इस तरीके से इनमें छेद कर लेंगे। ऐसा कर लेने से जो ग्रेवी है वो अंदर तक जाएगी। आलू बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करने हैं, बस नाइन्टी परसेंट तक ही बॉयल कीजिए क्योंकि हम इनको ग्रेवी में भी पकाएंगे। इसी तरीके से सभी आलूओं में छेद कर लेंगे। ये देखिए मैंने आलू में छेद करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। ये कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो ये थोड़ा सा जीरा डालेंगे, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, चार पांच ये काली मिर्च हैं, लौंग। भून लेंगे थोड़ा सा मसालों को और ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे। इसको भी भूनना है। आप एक बार इस सब्ज़ी को ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही डिलीशियस बनती है और बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट में बन जाती है। इसी तरीके से चलाते रहेंगे इसको और जब ये भुन के इतना रह जाएगा, यहाँ पर हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे। ये हल्दी पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को और भून लेंगे। यहाँ पर मैं ये थोड़ा सा पनीर मसाला ऐड कर रही हूँ, आपके पास है तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। इसको ऐड करने से जो टेस्ट है थोड़ा सा इन्हेंस हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसको ऐड किया है। अच्छे से पका लेंगे मसालों को।
देखिए यहाँ पर मसाले ऐड करने से जो मसाले हैं वो भी बहुत अच्छे से पक जाएंगे। मसाले भुन चुके हैं। यहाँ पर थोड़ा सा दही डाला है मैंने, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी तक जो नमक है वो नहीं डाला है मैंने, क्योंकि नमक यहाँ पे डाल देंगे तो फट सकती है ग्रेवी, इसीलिए नमक को सबसे बाद में ऐड करेंगे। अच्छे से पका लेंगे इसको। ये देखिए पेस्ट के साथ में अच्छे से पक चुका है दही। यहाँ पर मैं थोड़ी सी ये मलाई ऐड कर रही हूँ। मलाई ऐड करने से जो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आपके पास है तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पकाएंगे। अगर आप इसको खट्टा मीठा बनाना चाहें तो आप यहाँ पर थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से पका लेंगे सभी चीज़ों को। देखिए चलाते रहेंगे इसी तरीके से। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे यहाँ पे और जो कंसिस्टेंसी है उसको सेट करेंगे। आपको जैसी कंसिस्टेंसी रखनी है उस हिसाब से पानी ऐड कीजिए। ये देखिए कंसिस्टेंसी एकदम ठीक है, इसी तरीके की रखनी है मुझे कंसिस्टेंसी। यहाँ पर थोड़ी सी क्रश करके ये कसूरी मेथी डालेंगे, इससे जो इसका टेस्ट है सब्जी का और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। मेथी डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे से पेस्ट के साथ में मिक्स कर लेंगे। जब ग्रेवी अच्छे से बॉयल होने लगेगी, यहाँ पर अब हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, अपने स्वाद के अनुसार डालिए। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए इस तरीके से चला के और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको कवर करके दो मिनट तक के लिए पकाएंगे। दो मिनट के बाद में ग्रेवी को चेक करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है, ग्रेवी पक चुकी है। थोड़ा सा ग्रेवी को चला लेंगे और यहाँ पर जो हमने उबले हुए आलू रखे थे तैयार करके वो ऐड कर देंगे और जो ग्रेवी है उसके साथ में अच्छे से कोट कर लेंगे। आलू को ग्रेवी में डाल के थोड़ी देर तक चलाएंगे और अभी यहाँ पर इनको कवर करके पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। पाँच से छः मिनट के बाद में सब्ज़ी को चेक करेंगे। ये देखिए आपकी सब्ज़ी बनके तैयार है। इनको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि जो आलू हैं वो ऑलरेडी बॉयल्ड हैं, इसीलिए बस इतना ही पकाना है। जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो भी एकदम ठीक है। एक बार ज़रूर बना के देखिए, बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही डिलीशियस बनती है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसको मिक्स कर देंगे और लीजिए सब्ज़ी बन के तैयार है। गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है, वो भी बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट में। आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। इसको आप चपाती, पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।